आगामी दो हजार चौबिस लोगसभा चुनाव में भाजपा से मुकाबले के लिए सेयुक्त रणीती बनाने के लिए विपक्षी नेताओं की बैठक आज पटना में शुरू हो गई है बैठक में पंदर से ज्यादा विपक्षी दल शामिल हैं तस्वीरों में देखा जा सकता है कि बिहार के सीम नितीश कुमार डिप्टी सीम तेजस्वी यादव राश्ट्रिय जनता दल के प्रमुक लालू यादव और कॉंग्रिस अध्यक्षु मलेकार जुन खड़गे साथ साथ कॉंग्रिस नेता राहूल गाधी पशिम बंगाल की सीम और टीमसी प्रमुक ममता बेनर जी राश्ट्रवादी कॉंग्रिस पाठी के प्रमुक शरत पवार शिफ सेना योबीटी प्रमुक उद्धव ठाकरे सपा प्रमुक अखिलेश यादव जमु कश्मीर के पूर्व सीम उमर अब्दुल्ला पिपल्स डेमोकरिटिक पार्टी यानी पीडीपी प्रमुक महबुबा मुफ्ती दिली के सीम अर्विन के श्रिवाल संजे सी सीपी आईएम के सीताराम यचोरी जार्खन के सीएम हेवन सोरेन मीटिंग के लिए एकत्रित हुए है विपक्ष की ये महा बैठक राजनीतिक गलियारों में चर्शा का विशेबनी हुई है जसको लेकर जहां विपक्ष बैठक का इंतिसार कर रहा है वहीं दूसरी तरफ बीजेपी इतमिनान जताते हुए कह रही है कि उन्हें इस बैठक से कोई डर नहीं है